ये अष्ट सिद्धि नौ निधि के दाता हैं। आज के ज़माने में इसका कोई मतलब है?
देखिए, मैं मुझे मोरारी बापू जी को बहुत समय से सुनता हूँ, सब हमारे रामचरितमानस का सिर मौर है वो।
हम्म,
उनकी कुछ बातें मुझे बहुत प्यारी लगती हैं। जैसे बापू का बड़ा फोकस रहता है सिद्धि पर नहीं, हम शुद्धि के आदमी हैं, सिद्धि के नहीं, शुद्धि के आदमी हैं।
हम्म, हम्म। शुद्धि के,
तो सिद्धियां तो हनुमान जी के पास हैं ही, भगवान महादेव ही हनुमान है। और तुलसीदास जी ऐसा कहते हैं, अणिमादिक सिद्धियां तो कैलाश पे झाड़ू लगाती है। भगवान शिव के यहाँ अणिमादिक सिद्धियां तो झाड़ू लगाती है। और हनुमान जी कौन है? अणिमा, महिमा, गरिमा, लघुमा, ईशित्व, विशित्व, प्राक्य, प्रकाम्य, पद्मनिधि, ब्रह्मनिधि, शंखनिधि, ये जो कच्छप निधि है, ये नौ निधियां जो है, ये सब अष्ट सिद्धि नव निधि। क्या लिखा? अष्ट सिद्धि नव निधि के दाता हैं, राखा नहीं है।
दाता। हम्म।
कौन है?
हनुमान जी देने वाले।
दाता। ये देते हैं, ले जाओ, मेरे से छुड़ा लो यार, तुम ले जाओ, अपने पास से देना यानी कि मेरे से छुड़ा लो। और जो अपनी सिद्धि निधियों को बांटता है उसकी और बढ़ती रहती है। दुनिया का ये नियम है, जो बांटेगा, जो दान करेगा, जो सही जगह देगा, जहां पैसा देने की जरूरत है, बांटते चलो दुनिया में, इतना देगा परमात्मा के संभाले नहीं संभले। हनुमान जी परम दाता है। अष्ट सिद्धियां, अणिमा, गरिमा, महिमा, कहाँ बड़ा होना कहाँ छोटा, सूक्ष्म रूप धरि से यही दिखावा, विकट रूप धरि, यहाँ अणिमा गरिमा लघुमा महिमा काम कर रही है। और ये सिद्धियां हनुमान भक्त के पास अपने आप ही ऑटोमेटिक होती है, उसको ये सब अर्जित नहीं करनी पड़ती। इसके लिए कोई आपको कहीं अणिमा को लेकर नहीं आना, गरिमा को लेकर नहीं आना, आप तो राम भजो। मैं रोज यज्ञ करता हूं अपने घर पर, नियम है, रोज यज्ञ करते हैं, हनुमंत यज्ञ करता हूं छोटा। मुझे लगता हमें अष्ट सिद्धि नवनिधियों की जरूरत ही नहीं है, करना क्या है। और लगता कौन सी अष्ट सिद्धि नवनिधि नहीं है अपने पास। श्री हनुमान जी की कृपा जब होती है तो ये सब सिद्धियां नवनिधियां, रिद्धि सिद्धि संपत्ति नदी सुहाई, उमग उमग अवध अंबुद कहूं आई। तुलसीदास जी कहते हैं राम जी ब्याह करके आए तो नदियों की बाढ़ आ गई, रिद्धि सिद्धि नवनिधियों की। आप तो राम भजन करो। और राम भजन कब आई बाढ़? कौशल्या जी के महलों में राम थे, जब भक्ति आ गई, भगवान के साथ भी जब भक्ति जुड़ जाती है तो नवनिधियों की रिद्धि सिद्धियों की बाढ़ आ जाती है। ऐसे हनुमान जी के भक्त को ये जीवन में सीखना चाहिए, जब मेरे जीवन में राम भजन आ जाएगा, भक्ति आ जाएगी, तो अणिमादिक सिद्धियां नवनिधियां तो दौड़ने लगेंगी।